यह जो आम आत्मी पार्टी का नमूना आया है ना यहां दिल्ली से यह तो आतंगबाद का सच्चा हिदेशी है अधियोध्या में राम मंदिर का दिरोध करता है और जब भारत की सेना पाकिस्तान के अंदर जा करके पाकिस्तान चिला रहा कि हमारी कमर तोड़ दिये भारत के जवानों ने लेकिन आम आपने पार्टी को इसका भी पर्माण चाहिए होता है वैयोगे नो आतंगबाद और भष्टाचार इनके जीन्स का हिस्सा है इसलिए जो भष्टाचारी है आतंगबाद समर्थक हैं भष्टाचार और आतंगबाद जिन्के जीन्स का हिस्सा हो उसको वोड़ दे करके हम अपनी वोड़ को कलंकित कतई न करें कॉंग्रेस सरदार साहब को कभी संवान नहीं दी जब सोमनात मंदिर के पुनद्धार का कार सरदार साहब करना चाहते थे तब कॉंग्रेस ने बिरोद किया था पंडिच वहला नेरू ने बिरोद किया था कॉंग्रेस मुसलिम वोड़ बैंक की खातिर कभी दी आपकी आस्ता को संवान नहीं देना चाहती थी और इसलिए कॉंग्रेस नहीं चाहती थी कि भगवान सोमनात के मंदिर का पुनद्धार हो लेकिन सरदार साहब की दिड़िच्छा सकती उन्होंने यहीं पर समुद्र के पर किनारेख खड़े होऻ करके उन्होंने आपर अपर संकल्प लिया था कि किसी काल घंडेमंई करकल विदेशिया क्रांता ने अमारे किसी आस्ता के स्थल को तोड़ करके वहां पर हमारी आश्ता को अ हब क्या है ऑस्गर धारत गुरामी के उन इसनों को स्वीकार नहीं करेगा और हत्मान सोमनात के भब्य मंदिर के निर्माण कारे को आगे वढ़ाया था जब उस समय के राश्टपती डॉक्टर राजिंद्र प्रसाथ चीज कारिक करम में आना चाहते थे उन्हें रोकने का हवर सक प्रयासवा था भाईयो बेनो जो कॉंग्रेस आपकी आस्ता के साथ खिलवाड कर रही हो क्या उस कॉंग्रेस को हम समर्थन करेंगे जो कॉंग्रेस कभी आपके साथ नहीं खड़ी होती है क्या उस कॉंग्रेस के साथ हम खड़े होंगे और कॉंग्रेस के वल यही पे सांथ नहीं थी, कॉंग्रेस ने बाबा साथ भीमराम बेटकर कभी अप्मान किया, बाबा साथ भीमराम बेटकर को कभी सम्मान नहीं दिया, उन्हें चुना हराने का भर्सक प्रियास कॉंग्रेस करती थी, बावा साथ भीम राउम बेटकर से जुड़ेवे पांच प्रमकस्तलों को पंच तीर फिकर उपने विक्षिट प्रधान मंत्री मोधी जी ले किया है वागवान सोमनात का यद्धाम आज जिस भव्यता को प्राप्त कर रहा है पाप सब के सामने है प्रधान मंत्री मोधी जी के मार्ग दर्शन में उनके नित्रित्तों में भारत के विरासत का सम्मान हो रहा है भारत के इस विरासत को एक नई उचाईया प्रधान करने का कार्य हो रहा है और साथ साथ विरासत के सम्मान के साथ ही भारत के उन सभी हुतात्माओं को अवर सहीतों को जिनोंने देश की आजादी के लिए अपना सर्वस्त्र में चावर क्या था उनके प्रतिवी पूरे भारत वासी कृतकिता ग्यापित कर रहे हैं और इस अवसर पर भगबान सोमनात के समंदिर की उस काल खंड में रक्सा करते वे सहीत हुए बीर हमीरचीत गोहिल को मैं कोटी कोटी नमन करता हूँ मैं इस अवसर पर लोपुरुस्तरदार बला भाई पटेल को भी नमन करता हूँ जिनके प्रयासों से आज भगबान सोमनात का भव्य मंदिर हम सब के सामने हैं हम सब के गौरव का प्रतीक बना हुआ है भायो वे नो लोपुरुस्तरदार बला भाई पटेल के सम्मान का माम लाओ दुनिया के अंदर उनका सबसे बड़ी प्रतिमा का निर्मान प्रभान मंत्री मोधी जीने के उडिया में करवा करके सरदार सहब को उनके सम्मान और उनके गौरव के अंदूप सम्मान देने का काम किया है कि बाबा साथ भीम्राम बेटकर को उनसे जड़ेवे पांच परमुकस्तलों को पंच तीर्थ के रूप में विक्षित करने का काम प्रणान मंत्री मोधी जी के नित्रत्तों में भारतिये जनता पार् गारियाधार नी पावन धरतिना संत बालम राम बापा अने गोहिलवार ना सूर विरो ने नमन करो छो गारियाधार भारतिय जनता पार्टी के लोगप्रिय प्रत्यासी सी केशो भाई नाक्रानी जी गुज्रात प्रदेश उपाध्यक से माहिंद्र सिंग जी संत स्वामी धन्सुक बापो जी श्वामी हर जीवन दाजदी प्रफिल्लु भाई केतन भाई आति भाई और भारी संख्या में गरियाधार विधान सवा चेतर से जुड़े वे सवी पस्तित भाईयों बेहनों पोजे संतों और सूर विरों की स्थर्ती को नवन करती वे मैं आप सब का विनंदन करता हूँ भाईयों बेनों गुजराद की धर्ती बड़ी महान धर्ती है अप्तर प्रदेश में जन्में भगवान कृष्न कनहिया इस धर्ती पर आकर के द्वारिका धीस हो गए अप्तर प्रदेश के ही अयोध्या के पास सपिया में जन्में प्रक्वान स्वामी नारेण गुजराद में आस्ता की प्रतीक बन करके छा गए गुजराद की धर्ती ने राष्ट पिता महात्मा गांधी दिया जन्होंने देश की आजादी को नेत्रत देते वे ब्रिटिस हुकूमत को भारत छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया था कर दो